Hello my dear students, welcome to BL online classes. आज हम इलेवेंथ क्लास के लिए जो रीडर बुक है उसको स्टार्ट कर रहे हैं। तो उसमें आपके जो बुक्स हैं, दो बुक्स लगाई गई हैं रीडर। इसमें जो आपकी फर्स्ट बुक है, जो मेन बुक है, उसका जो पहला लेसन है the portrait of a lady, Khushwant Singh के द्वारा लिखा गया है ये लेसन। और इसमें क्या है कि एक बूढ़ी औरत का शब्द चित्र दर्शाया गया है। तो हम देखते हैं इस लेसन में क्या कहते हैं जो इसके राइटर हैं खुशवंत सिंह जी। अब इसमें वो क्या कहते हैं देखिए, my grandmother like everyone's, my grandmother like everybody's grandmother was an old woman, कि मेरी जो बूढ़ी दादी माँ थी वो हर किसी की तरह दादी माँ की तरह एक बूढ़ी औरत थी। She had been old and wrinkled. Wrinkle क्या होता है कि झुर्रियाँ पड़ना, कि उनका जो फेस था वो झुर्रियों वाला था। For the twenty years that I had known her, that I had known her, कि जब से मैं उनको जानता हूँ पिछले बीस सालों से उनका चेहरा इसी प्रकार से झुर्रियों भरा हुआ था। People said that she had once been young, और लोग क्या कहते हैं कि एक बार वो क्या थी, युवा थी, एंड प्रेटी और सुंदर थी, and had even a husband, और यहाँ तक कि उसके एक हस्बैंड भी था। But that was hard to believe, लेकिन इस बात पर विश्वास करना बहुत मुश्किल है। My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. Drawing room में कि जो मेंटल पीस मतलब जो चिमनी वगैरह है या फिर उसमें जो सुंदर सुंदर वस्तुएं सजा के रखी जाती है, वहाँ पे जो टंगी हुई थी पोर्ट्रेट, मतलब उनकी तस्वीर टंगी हुई थी, हंग होता है लटकी हुई थी। ही वॉर, वॉर होता है वियर की सेकंड फॉर्म है वॉर, वियर पहनना, तो वॉर सेकंड फॉर्म पहना हुआ है। बिग टर्बन, टर्बन ध्यान रहे, टर्बन क्या होती है, ये टर्बन होती है पगड़ी, कि उन्होंने एक बड़ी पगड़ी पहनी हुई है। And loose fitting clothes, loose fitting cloth क्या हो जाएंगे कि ढीले ढाले कपड़े पहने हुए हैं। His long white beard covered the best part of his chest. Beard, beard होती दाढ़ी, कि उनकी जो लंबी सफ़ेद दाढ़ी है उसने कवर कर लिया है किसको, जो उनकी चेस्ट का, छाती का बेस्ट पार्ट है उसको। And he looked at least a hundred years old, और कम से कम वो क्या है, एक हंड्रेड ईयर्स ओल्ड, मतलब क्या है कि सौ वर्ष के बूढ़े दिखाई देते हैं उनके जो लुकिंग है उससे वो। He did not look the sort of person who had, who would have a wife और चिल्ड्रन, कि उनको देख के ऐसा लग ही नहीं सकता कि वो इस प्रकार के आदमी हैं कि जिनके बीवी बच्चे भी होंगे, क्योंकि वो एक सन्यासी से आदमी लगते थे देख के। He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren, और उम्र देख के इतना लगता था कि इस उम्र वाले आदमी के बीवी बच्चे नहीं होंगे, इनके तो बहुत सारे लॉट्स एंड लॉट्स, मतलब बहुत ही बहुत अधिक ग्रांड चिल्ड्रन, मतलब इनके पोते पोतियाँ होंगे।
As for my grandmother being young and pretty, कि जैसे ही मेरी माता क्या है, जो दादी माँ है, कभी युवा और सुंदर थी। The thought was almost revolting. Revolting क्या होता है? दिमाग घुमा देने वाला, कि वो विचार ही ये दिमाग घुमा देता था कि ऐसा हो भी सकता है कभी, जिसके ऊपर विश्वास नहीं किया जा सकता था। She often told us of the games she used to play as a child. आपको लास्ट क्लास में मैंने बताया है यूज टू का अर्थ कब होता है। यूज टू का अर्थ होता है पास्ट हैबिट, मतलब जो भूतकाल की हैबिट है, मॉडल करवाया था यूज टू। तो मतलब पहले कोई काम करते थे, अब नहीं करते। तो उसने ये बताया कि जो बचपन में वो एक बच्चे के रूप में जो गेम खेलती थी पहले, अब उन गेम्स के बारे में बताती है। That seemed quite absurd. Absurd होता है बकवास, झूठ मूठ बोल दें अपने कोई झूठी बात या बकवास बोल दे होता है absurd. And undignified on her, undignified क्या होता है? असम्मानजनक, on her part. And we treated it like a fables of the prophets she used to tell us. Fables of the prophets मतलब इसमें जो पुरानी कहानियाँ वगैरह है कि वो जो बताती थी और हम वो सुनते थे, हमें तो एक कहानियों की तरह लगती थी उनकी बातें। She had always been short and fat and slightly bent. अब देखो शॉर्ट एंड फैट मतलब वो मोटी थी और शॉर्ट थी, शॉर्ट मतलब कद छोटा था लेकिन वैसे मोटी थी, स्लाइटली होता हल्की सी, बेंट मतलब मुड़ी हुई या झुकी हुई, मतलब वो आगे की तरफ झुक के चलती थी, कद छोटा था लेकिन वो मोटी थी। Her face was a criss cross, criss cross of wrinkles. अब देखिए क्रिस क्रॉस कैसे होता है, जैसे मैं आपके सामने स्क्रीन में दो लाइनें खींच रहा हूँ, एक लाइन ये रही, एक लाइन ये रही, मतलब कोई इधर है, कोई इधर है, कोई इधर लाइन है, कोई ऐसे इस तरफ से, जैसे ये मैंने कई लाइनें बना दी है। तो जो बूढ़े आदमी होते हैं उनके फेस पे इस प्रकार से झुर्रियाँ हो जाती है, जैसे आपकी देखो बाईं तरफ स्क्रीन में मैंने क्या है कुछ रेड रेड लाइनें बनाई है, इस प्रकार से क्रिस क्रॉस लाइनें थी, रिंकल्स थी। रिंकल्स क्या थी देखो, जिसको अंडर कर रहा हूँ मैं, मतलब राउंड कर रहा हूँ, वो क्या है रिंकल्स, झुर्रियाँ, मतलब वो झुर्रियाँ running from everywhere to everywhere, मतलब वो दौड़ रही थी, चल रही थी, उसका जो फेस था उसके एक जगह से लेकर दूसरी जगह तक कहीं भी देखें इतनी ज़्यादा झुर्रियाँ, जिस प्रकार से ये क्रिस क्रॉस थी वो जा रही थी। नो we were certain, मतलब हम निश्चित थे, हमें पक्का पता था। She had always been as we had known her old, कि जैसे हम उसको जानते हैं हमें पूरा विश्वास है कि वो हमेशा ऐसी ही थी। ओल्ड थी वो, सो टेरिबली ओल्ड, टेरिबली होता है भयानक रूप से, मतलब बहुत ही भयावह है old, that she could not have grown older, मतलब वो इतनी ज़्यादा बूढ़ी थी कि ग्रोन ओल्डर, ओल्डर क्या हो गया और भी ज़्यादा बूढ़ी, मतलब वो इतनी ज़्यादा बूढ़ी है कि उससे ज़्यादा बूढ़ी और क्या होएगी, हमें नहीं लगता कि और ज़्यादा बूढ़ी होएगी अब वो। And had stayed at the same age for twenty years. अब देखो अपने भी अपनी दादी माँ को देखते हैं तो अपने को देख के ऐसे लगता है मैं बचपन में था छोटा सा तब भी मेरे को मेरी दादी माँ ऐसी लगती है और अब भी ऐसी ही लग रही है। तो वही है यहाँ पे राइटर कह रहे हैं, क्या कहते हैं खुशवंत सिंह, कहते हैं कि जैसे पिछले बीस साल से देखो same as for twenty years, मतलब पिछले बीस साल से वो सेम ही उम्र में रुकी हुई है, मेरे को तो ऐसा लग रहा है। She could never have been pretty कि मुझे नहीं लगता वो कभी भी सुंदर होएगी। But she was always beautiful लेकिन फिर भी वो हमेशा ब्यूटीफुल थी। क्यों ब्यूटीफुल थी? क्योंकि आपस में उनका दादी पोते का जो प्रेम था, जो उनकी थिंकिंग थी, विचार थे, उन कारण उसको उसको दिल से वो सुंदर लगती थी। She hobbled about the house in spotless white spotless white क्या हो जाएगी? जो दाग धब्बे रही तो उसकी सफ़ेद साड़ी है। With one hand resting on her waist balance her stoop stoop होता है झुकाव कि on and the other telling the beads of her rosary beads होता है दाने या मन के रोजरी होती है माला। अब देखो वो कैसे चलती थी घर में। शी हॉबल्ड मतलब धीरे धीरे झुक के चलती थी, लड़खड़ाती। About the house in spotless white मतलब सफ़ेद स्पॉटलेस साड़ी में वो चलती थी। Other the other telling the beads of her rosary मतलब एक हाथ है जो उसका, वो तो उसकी वेस्ट वेस्ट होती है कमर। कमर पर उसको शरीर को बैलेंस बनाने के लिए, सहारा देने के लिए था कि उसका झुकाव है जो शरीर को उसको सहारा मिले। और जो दूसरा उसका हाथ था, वो उसकी जो माला के मनके थे, उसको बस वो उसको माला के मनके को वो फेरती रहती थी। Her silver locks were scattered. Silver locks किसको बोल रहे हैं कि ये सुनहरे जो उनके बाल हैं उनको बोल रहे हैं कि जो उनके सिल्वर लॉक्स थे वो क्या स्कैटर्ड, स्कैटर्ड होता है बिखरे हुए। अनटाइडली, अनटाइडली मतलब अस्वच्छता से, मतलब पूरी तरह से साफ नहीं है जो। Over her pale, over her pale puckered face मतलब कमजोर पकड़, पेल मतलब पीले पड़े हुए चेहरे के ऊपर बाल उसके बिखरे हुए होते थे। And her lips constantly, constantly होते नियमित रूप से, moved in an audible prayer, in inaudible prayer, inaudible, audible होता है जिसे सुना जा सके, इनऑडिबल जो हम सुन नहीं सकते। आपने बूढ़े लोग बहुत देखे होंगे, होंठों में ही अपने कोई ना कोई प्रेयर या मंत्र वगैरह जाप करते रहते हैं, कोई भी ऐसे भजन वगैरह गाते रहते हैं जो हमें सुनता नहीं, बस उनके लिप्स हिलते हैं, लिप्स की मूवमेंट होती है, तो वो ही इनके होती थी। यस she was beautiful, कि हाँ वो बहुत ब्यूटीफुल थी। She was like the winter landscape in the mountains. Landscape क्या होता है? भूदृश्य, मतलब पृथ्वी का जो हम सीन, सीनरी होती है ना कोई, वो इन द माउंटेन्स, माउंटेन होते पर्वत, कि इसमें ये लगता था कि उनका अगर सीन देखें हम तो जैसे सर्दियों में पहाड़ों पर, पर्वतों पर जो भूदृश्य सुंदर दिखाई देते हैं, बिल्कुल वैसे लगती थी। An expanse of pure white serenity breathing peace and contentment, मतलब जो इसमें ऐसा लगता है बिल्कुल स्वच्छ जो सफ़ेदी है वो जैसे सांस ले रही है, चल रही है, उनको माता को देख के ऐसा लगता था। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक ये लेसन हो चुका है और जो उसका नेक्स्ट पार्ट है वो हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज अपनी क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।